Hey guys, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग काफ़ी अच्छे हैं और आपकी एग्जाम की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। तो जैसा कि आपको प्रीवियस वीडियो में पता चल ही गया होगा कि हम लोग क्या करने वाले हैं, तो what are the types of e commerce हम कर रहे थे, राइट। तो उसमें मैंने चार पॉइंट्स आपको बता दिए थे। ये हमारा पार्ट टू होने वाला है जहाँ पे मैं आपको बाकी के चार पॉइंट्स को बताऊंगा। तो इस वीडियो को पूरा देखना ताकि आप दोनों चीजों को कनेक्ट कर पाओ। B to B, B to C, B to G और B to A, sorry C to B, ठीक है ना, या, नहीं नहीं B to B business to business, B to C business to consumer, consumer to consumer, C to C और सी टू बी, है ना, कंज्यूमर टू बिजनेस। ये चार पॉइंट्स हम लोगों ने कर लिए थे प्रीवियस वीडियो में। आज हम बात करेंगे business to government, C to A, इस तरीके से टोटल चार you know types of e commerce है, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहला टॉपिक है हमारा business to government model of e commerce. But इसको स्टार्ट करने के पहले मैं कुछ चीजें बताना चाहूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो यहाँ पे आकर के आपको हमारे चैनल को इस तरीके से सब्सक्राइब का बटन आपको रेड कलर का दिखेगा, आपको इस तरीके से सब्सक्राइब करना है और जो बेल आइकन है इसे दबा देना है ताकि आपको वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। साथ ही साथ मैं चाहूंगा कि आप हमारे प्लेलिस्ट प्लेलिस्ट के ऊपर विजिट कीजिए, यहाँ पे आपको ढेर सारी वीडियोस मिलेंगी जिनको देख करके आप डेफिनेटली एग्जाम्स में बहुत ही अच्छे मार्क्स ला पाएंगे, ठीक है ना। इसके अलावा मैं बोलना चाहूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो डेफिनेटली आप हमारे चैनल के Membership Plan को लीजिए। बहुत सारे स्टूडेंट्स को इससे बेनिफिट हो चुका है। मैं चाहूंगा कि आप भी बेनिफिट उठाइए। ज्वाइन वाले बटन के ऊपर क्लिक करना है आपको। जिस तरीके से आप ट्यूशंस के लिए फी पेमेंट करते हैं वैसे यहाँ पे आपको एक नॉमिनल सा फी पेमेंट करना सिर्फ एक सौ बीस रुपए का, जहाँ पे आपको ढेर सारी बेनिफिट्स मिलेंगे। आपको असाइनमेंट्स फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, आपको बहुत ही लो कॉस्ट में you know notes मिल जाएंगे, बहुत ही लो कॉस्ट में। और साथ ही साथ आपको व्हाट्सएप सपोर्ट मिलेगा twenty four seven. You will not have any problem regarding your study until your study completed. जब तक कि आपकी स्टडी कंप्लीट नहीं हो जाती है तब तक जो है आपको ये सर्विसेज प्रोवाइड की जाएंगी। और आ, ये सारी बेनिफिट्स हैं। मैं चाहूंगा कि आप इसके ऊपर डेफिनेटली बेट लगाइए, आप डेफिनेटली हमारे प्लान को लीजिए, यहाँ पे आपको ढेर सारी बेनिफिट्स मिलने वाली हैं, ठीक है ना। तो चलिए फिर लेक्चर स्टार्ट करते हैं, जो कि है हमारा आज का हमारा जो रेस्ट जो रिमेनिंग जो टाइप ऑफ ई कॉमर्स है वो है हमारा आज का टॉपिक। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिजनेस टू गवर्नमेंट, है ना। ये क्या होता है? So business to government also known as business to administration, जिसको बी टू ए भी बोलते हैं, refers to trade between the business sector as a supplier and a government body as a customer. यहाँ पे क्या होता है कि बिजनेस अपने सामान को, जो भी प्रोडक्ट एंड सर्विसेज वो बना रही है, वो अपने सामान को किसको बेच रही है? गवर्नमेंट को बेच रही है। आप समझ रहे हो, कंज्यूमर को ना बेच करके गवर्नमेंट को बेच रही है। तो उसे हम क्या कहेंगे? बी टू जी, मतलब बिजनेस टू गवर्नमेंट या फिर बिजनेस टू एडमिनिस्ट्रेशन। इसको समझना बहुत ही आसान है। This kind of e-commerce refers to the situation where businesses conduct commerce with the government, conduct commerce with the government. यहाँ पे ई-कॉमर्स बिजनेसेस क्या करती हैं, वो अपने बिजनेस को कंडक्ट करती हैं गवर्नमेंट के साथ। It is essentially a part of B to B model, है ना। तो ये एक तरीके का आप पार्ट बोल सकते हो बिजनेस टू बिजनेस, क्योंकि गवर्नमेंट खुद एक बिजनेस कर रही होती है। गवर्नमेंट को सर्विसेज हालांकि बिजनेस के लिए नहीं चाहिए होती है, वो तो सर्विसेज फ्री में प्रोवाइड करती है अपने लोगों को, अपने यहाँ के रहने वाले you know जो भी बाशिंदे होते हैं। इसलिए हम इसको बिजनेस टू बिजनेस तो नहीं बोल सकते, लेकिन हाँ इसको हम बिजनेस टू बिजनेस का एक हिस्सा बोल सकते हैं, जहाँ पे हम अपने सामान को डायरेक्टली किसको बेच रहे हैं, गवर्नमेंट को बेच रहे हैं। यहाँ पे देखो एग्जाम्पल दिया हुआ है business to administration, administration to business with the help of a Website, है ना। B to G as illustrated above is generally also referred to as public sector marketing, है ना। बी टू जी होता है जो होता है उसे हम पब्लिक सेक्टर मार्केटिंग के रूप में भी समझ सकते हैं, जो कि हमें दिखाता है which indicates the marketing of products and services to various government agencies and at various levels. जहां पे हम अपने प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज को मार्केटिंग करते हैं गवर्नमेंट एजेंसीज के साथ directly at various levels. The government network provides a platform to business to bid on government opportunities such as auctions, tenders, applications, submission and so on for the various services. अब गवर्नमेंट को बहुत सारी बहुत तरह की सर्विसेज चाहिए होती हैं, आपको पता है। अब वो सर्विसेज प्रोवाइड करने वाले सपोज बहुत सारी कंपनीज हैं, तो बहुत सारी कंपनीज यहाँ पे जो है बिड लगाती हैं, बहुत सारी you know जो भी गवर्नमेंट के प्रोग्राम्स होते हैं उसमें बहुत सारी कंपनीज जो है इसमें इन्वेस्ट करना चाहती हैं, तो बहुत सारे लोग करते भी हैं, है ना। तो जो भी यहाँ पे इंटरेस्टेड होते हैं वो करते हैं और गवर्नमेंट का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो उनको मिल जाता है, है ना। अगर उनका कोटेशन अच्छा होगा, उनकी प्राइस अगर अच्छी होगी तो गवर्नमेंट का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो उनको मिल जाएगा, है ना। तो ये सारी चीजें जो है गवर्नमेंट के द्वारा की जाती हैं, इसमें हिस्से इसमें जो है जो जो ई मार्केटिंग जो बिजनेसेस हैं वो इसमें हिस्सा लेती हैं। These activities are increasingly being conducted through the through the internet using real time bidding, जिसे हम गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस, जिसे हम जेम कहते हैं, by the government of India. It is example of the same, है ना। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का भी ई मार्केट प्लेस खुला हो, जब आप यूट्यूब पे या फिर जब आप गूगल प्ले स्टोर पे सर्च करोगे तो आपको ये ऐप भी मिलेगा जहां पे आप खुद को रजिस्टर करके बिजनेस में डायरेक्टली आप पार्टिसिपेट कर सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ consumer to sorry business to government की बात की जा रही थी। अब हम बात कर लेते हैं कस्टमर टू एडमिनिस्ट्रेशन, मतलब कंज्यूमर टू बिजनेस, है ना। कंज्यूमर जो है वो सॉरी बिजनेस में क्यों बोल रहा हूँ, कंज्यूमर टू गवर्नमेंट या फिर कंज्यूमर टू एडमिनिस्ट्रेशन, दोनों का मीनिंग एक ही है, है ना। तो देखो ये किस तरीके से काम करता है। So the model refers to the e commerce process followed by the consumers when interacting directly with the government agencies. तो यहाँ पे देखना बहुत सारे एनजीओज होते हैं जो कि गवर्नमेंट के लिए काम कर रहे होते हैं, है ना। तो यहाँ पे ये इस तरह का हो जाएगा कि जो कंज्यूमर है गवर्नमेंट का वही एक तरीके से बिजनेस प्रोवाइड कर रहा है किसको, गवर्नमेंट को, है ना। This may be in the form of payment, information access request और feedback to various agencies among among the other things, है ना। तो इस तरीके से काम करता है कि आपको फीडबैक चाहिए, आपको you know information चाहिए किसी चीज को लेकर के, तो वो सारी की सारी चीजें जो है वो कंज्यूमर आपको प्रोवाइड करता है, ना कि कोई बिजनेस, क्योंकि कंज्यूमर के पास इंफॉर्मेशन सबसे ज्यादा होती है क्योंकि वो खुद ही कंज्यूम कर रहा होता है, right. Consumer to government administration model for e commerce is ideal answer for establishing communication between the consumer and the government, है ना। तो इस तरह का जो you know business model है, जो इस तरह का जो एडमिनिस्ट्रेशन मॉडल है, वो एक तरीके से ई कॉमर्स को बहुत ही आइडियल बना देता है कि किस तरीके से एक गवर्नमेंट अपने कंज्यूमर्स के साथ या फिर किस तरीके से एक कंज्यूमर अपने गवर्नमेंट के साथ you know जुड़ सकती है, किस तरीके से एक रिलेशनशिप तैयार कर सकती है, किस तरीके से कम्युनिकेट कर सकती है अपने इंफॉर्मेशन, अपने you know चीजों को।
Right. Examples of C to A model include government applications such as payment of utility bills including electricity, water, tax payments, health insurance payments made using web portal and web applications. है ना, हम गवर्नमेंट को, मैंने आज ही अपना इलेक्ट्रिसिटी का बिल पेमेंट किया है, आज ही मैंने इंटरनेट का रिचार्ज भी किया है, तो एक तरीके से इंटरनेट के रिचार्ज को अगर भूल जाए तो जो मैंने इलेक्ट्रिसिटी का बिल पे किया वो मैंने गवर्नमेंट को पे किया, राइट। तो मैं कंज्यूमर हूँ और मैं बिजनेस प्रोवाइड कर रहा हूँ किसको, गवर्नमेंट को, मैं गवर्नमेंट को पैसे दे रहा हूँ, है ना। तो ये एक तरह का एग्जाम्पल हो जाएगा बिजनेस टू एडमिनिस्ट्रेशन का, सॉरी कंज्यूमर टू एडमिनिस्ट्रेशन का, है ना। हमारा अगला टॉपिक है पी टू पी, जिसे हम पीयर टू पीयर मॉडल बोलते हैं। ये क्या है भाई? तो P to P model is essentially a network model. ये थोड़ा डिफरेंट है, ठीक है ना, तो इसको थोड़ा समझना। P to P is essentially a network model of commerce without any intermediary. Peer to peer जो होता है इसमें कोई भी इंटरमीडियरी नहीं होती है बीच में, यहाँ पे एक व्यक्ति दूसरे के साथ डायरेक्टली वो जो है डील कर सकता है। It is therefore a distributed platform enabling different individuals to partake in transactions with each other without and uh, without and in between third party. जो मैं बोल रहा हूँ है ना, वही चीजें हैं कि यहाँ पे कोई भी थर्ड पार्टी नहीं होगी, एक इंडिविजुअल दूसरे इंडिविजुअल के साथ डायरेक्टली वो ट्रेड करेगा, बिजनेस वहां पे करेगा, है ना। This model of network arrangement is different from the client server model where communication takes place with a central server, है ना। तो ये जो अरेंजमेंट होता है ये एक तरीके से नेटवर्क अरेंजमेंट से बिल्कुल ही अलग होता है, क्योंकि यहाँ पे किसी भी तरह का सर्वर नहीं होता जहाँ पे क्लाइंट्स एक दूसरे के साथ मिलते हैं और बिजनेस को करते हैं, है ना। यहाँ पे वैसा कोई चीज नहीं है। The absence of third party may increase the risk of service not being delivered. अब यहाँ पे चूंकि थर्ड पार्टी नहीं है तो ऐसा भी हो सकता है कि आपने डील तो कर लिया लेकिन आपको सर्विसेज जो है डिलीवर नहीं हुई, या फिर जो सर्विसेज डिलीवर हुई वो बहुत ही पुअर क्वालिटी की थी। डिले और refusal of payment as well as exploitation of asymptomatic asymmetric information, है ना। तो हो सकता है कि यहाँ पे जो है आपके ऊपर you know एक तरीके से एक्सप्लॉयटेशन हो जाए, जो भी आपका इंफॉर्मेशन है उसका इस्तेमाल जो है गलत कामों में किया जाए, है ना, आपको गलत क्वालिटी के सर्विसेज दिए जाए, है ना। तो ये सारी चीजें जो है यहाँ पे पीयर टू पीयर में दिक्कत होती है। यहाँ पे कुछ एक तरीके से यहाँ पे एग्जाम्पल्स जो है दिए हुए हैं जिसका यहाँ पे हमें समझना होगा कि पी टू पी मॉडल में क्या होता है। सबसे बड़ा एग्जाम्पल देखो नीचे में क्रिप्टो करेंसी इसका दिया हुआ है, है ना। यहाँ पीयर टू पीयर हो रहा है, सही बात है, सामान हम डायरेक्टली किसी को बेच पा रहे हैं, यहाँ पे कोई थर्ड पार्टी नहीं है, कोई गवर्नमेंट नहीं है, कुछ नहीं है। अगर यहाँ पे पैसे आपने किसी को गलती से ट्रांसफर कर दिया बिटकॉइन, है ना, तो वो बिटकॉइन आपके पास वापस कभी नहीं आएगा, क्योंकि वो किसके पास गया, कहाँ गया, कैसे गया, उसकी जानकारी ना आपके पास है ना ही गवर्नमेंट के पास है, तो गवर्नमेंट भी इसको वापस नहीं कर सकती। इसलिए इसे एक तरीके से illegal form of you know currency बोला जा रहा है, या फिर इसको इंडिया में एक तरीके से लीगल करने के लिए कोशिश तो की जा रही है, बट चांसेस कम ही है। गवर्नमेंट ने इसके ऊपर टैक्स तो लगा दिया, लेकिन अभी भी ये एक लीगल टेंडर नहीं है जिसके जरिए हम किसी सामान को खरीद सकें, राइट। तो ये एक तरह का पीयर टू पीयर हमारा बहुत ही बड़ा एक एग्जाम्पल यहाँ पे है, ठीक है ना। तो I hope कि आपको पीयर टू पीयर समझ में आ गया होगा। डिटेल में जानने के लिए यहाँ पे कुछ और चीजें हैं, आप इसको भी चाहो तो एक बार पढ़ सकते हो, ठीक है ना।
अगला और आखिरी पॉइंट है डायरेक्ट टू कस्टमर मॉडल। अब ये मॉडल क्या होता है? D to C, direct to customer refers the selling product in a straight line to the consumer, है ना, bypassing any third party retailer, wholesaler और any other middleman. Direct to consumer model में क्या होता है कि आप अपने सामान को डायरेक्टली कंज्यूमर को बेचते हो without having any support from any third party. आपको थर्ड पार्टी से कोई सपोर्ट नहीं चाहिए होता है, चाहिए ही नहीं, ठीक है ना, आप डायरेक्टली कंज्यूमर को बेच रहे हो। फॉर एग्जाम्पल, आप अगर अपने वेबसाइट से, आप एक बिजनेस हो, आप अपने वेबसाइट से डायरेक्टली सेलिंग कर पा रहे हो कंज्यूमर तक, तो उसे हम कहेंगे डी टू सी। लेकिन आप अपने वेबसाइट को छोड़ करके, अपने वेबसाइट छोड़ करके नहीं, उसके अलावा आपने अमेजन पे अपने बिजनेस को रजिस्टर कर दिया, फिर वहां से सामान को सप्लाई करवाया, तो इसको हम बोलेंगे कि थर्ड पार्टी यहाँ पे इन्वॉल्व हो गया, अमेजन यहाँ पे इन्वॉल्व हो गया, है ना। तो यहाँ पे जो चीजें हैं वो इसी तरीके से होंगी, इसको हम डी टू सी नहीं बोल सकते। तो डी टू सी हम तब बोलेंगे जब यहाँ पे कोई भी थर्ड पार्टी रिटेलर इन्वॉल्व नहीं होगा, कोई भी होलसेलर या फिर किसी भी तरह का मिडल मैन यहाँ पे इन्वॉल्व नहीं होगा। मतलब ये पीयर टू पीयर टाइप का ही है, लेकिन इसका रिकॉर्ड गवर्नमेंट के पास या थर्ड पार्टी के पास, थर्ड पार्टी नहीं, आप लोगों के पास रहता है, है ना, लेकिन पीयर टू पीयर में नहीं रहता है। Direct to customer consumer companies are performing how people shop, है ना। Progression, these brands spanning everything from different to sneakers are radically changing consumer preferences and expectations. आपने स्नीकर्स का नाम सुना होगा, आपने अगर अभी हाल में शार्क टैंक का शो देखा होगा तो वहां पे स्नीकर्स you know बेचने के लिए एक कंपनी आई थी, जहां पे वो लोग क्या करते थे, वो लोग एडिडास या फिर रीबॉक में जो स्नीकर्स बिकते थे, है ना, जिसकी कीमत तकरीबन पंद्रह बीस हजार की होती थी, वो पहले तो वहां से जो लोग खरीदते थे वो तो खरीद लेते थे और फिर उसको रीसेल करते थे रीसेल मार्केट में, और फिर जो वो लोग थे जो बिजनेस कर रहे थे वो रीसेल प्रोडक्ट को ले करके फिर वापस से अपने वेबसाइट पर उसको इनलिस्ट करके फिर उसको बेचते थे, है ना। तो यहाँ पे डायरेक्टली कंज्यूमर के साथ ट्रेड किया जा रहा है। In addition to establish a direct relationship between with the customers, these brands are building a community of ambassadors on the social media, है ना। तो ये लोग एक तरीके से सोशल मीडिया का हेल्प ले रहे हैं अपनी ब्रांड बिल्ड ब्रांड को बिल्डअप करने में और बिजनेस को करने में। D to C D to C brands are usually sold online only and specialize in a specific product, है ना। डी टू सी ब्रांड जो है वो जो है ऑनलाइन सेल होता है, सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन सेल होता है और किसी ना किसी स्पेसिफिक प्रोडक्ट के ऊपर ये लोग काम कर रहे होते हैं, जैसे कि कैस्पर हो गया, वॉर्बी पार्कर हो गया, एवरलेन हो गया, हैरीज हो गया, आउटडोर वॉइस हो गया, अवे हो गया ना, डॉलर शेव क्लब। ये बहुत सारे ऐसी कंपनीज है जिसका एग्जांपल यहाँ पे दिया हुआ है जो कि डायरेक्ट टू कस्टमर है, है ना। यहाँ पे कोई थर्ड पार्टी नहीं है, कोई मिडिल मैन नहीं है, यहाँ पे डायरेक्टली आप ऑर्डर करोगे वो आपके घर पे सामान को पहुंचा जाएंगे, है ना। So these are the eight types of e commerce जो मैंने अभी आपको बताए हैं। चार मैंने अभी चार मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए थे प्रीवियस वीडियो में, और यहाँ पे मैंने आपके बाकी के जो चार थे वो भी मैंने आपको बता दिए हैं, ठीक है ना। यहाँ पे देखो पिक्चर कैसे बना हुआ है, डायरेक्ट यहाँ पे बिजनेसेस है, यहाँ से आप डायरेक्टली कंज्यूमर के साथ डील कर रहे हो, बीच का जो मिडिल मैन है या फिर शॉप आप करते थे इसको इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है, तो हम इसे क्या कहेंगे, इसे हम कहेंगे D to C, direct to customer, ठीक है ना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, अपना ख्याल रखिए, बाय बाय, thank you.